ओ वो भाई साहब, ओ भाई क्या ही मारा भाई। इस शॉट के लिए अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जाके सब्सक्राइब कर लो यार। ओ भाई क्या ही शॉट मारा भाई। और make sure hit the like button.
गर्मा गर्म चाय।
गर्मा चाय अपनी गांड में डाल दे चाय।
POCHINKI आजा POCHINKI आजा POCHINKI आजा POCHINKI कहता हूँ।
चाय चाय गर्मा गर्म चाय मिलिट्री
गर्मा चाय तेरी गांड में बहन डाल के ना गांड में उबाल दूँगा चाय तेरी चाय तेरी गांड में डाल के चाय उबाल दूँगा तेरी गांड में डाल के
चुप चुप।
चाय गरम
ओ भाई ऑल का माइक
चाय तेरी गांड
चाय।
कतई जहर हो रहा है
में डाल के ना उबाल दूँगा चाय
अरे ये कौन
इधर।
बहुत रही है बहन के
है इतना गाली दे रहा है?
आजा मिलिट्री फिर।
नहीं भाई आप लोग ही बताओ कि ऑल माइक में कौन ऐसे चाय बेचता है भाई।
हेलो फ्रेंड्स, चाय पी लो।
सो हे गाइस, फिर से स्वागत है आप लोगों का एक और ब्रांड न्यू सब्जी द मोबाइल, अरे <laughs> मेरा मतलब कि PUBG the mobile GAMEPLAY video में। और इधर पे उतरते हैं हम POCHINKI में, वही भाई वही जगह पे मैं उतरता हूँ। मतलब ऑल पे भाई बहुत सारे बंदे बोल रहे थे कि POCHINKI आएँगे, तो मैं भी POCHINKI कूद जाता हूँ। और भाई मैं POCHINKI जाते जाते जब आसमान की तरफ देखता हूँ, भाई अनगिनत बंदे नजर आते हैं। मतलब POCHINKI में जाके भसड़ होना तय है पूरा एकदम। मतलब उतरने के बाद भाई गन मिला तो ठीक है, नहीं तो आप मार दिए जाओगे। और मुझे उतरने के साथ साथ ही एम फोर मिल जाता है और मेरे सामने वाले घर से एक फुटप्रिंट आ रहा होता है, तो मैं उस पर रस कर बैठता हूँ।
स्वागत तो करो हमारा।
चला जा भोसड़ी के।
पैसा लेते फिर।
हाँ पता है भाई, मेरे को, मेरे को पता है, मैं अभी हगने वाला था, मेरा हेल्थ ऑलमोस्ट आधा जा चुका था। मतलब भाई POCHINKI में उतर के आधे बंदों को गन ही नहीं मिला, सब इधर उधर भाग रहे हैं। और ये ना भाई एक सोलो मैच का GAMEPLAY वीडियो है, क्योंकि हाल ही में जो प्ले अनलोड 2.0 आया उसमें मैंने एक स्क्वाड को ठिला दिया, मतलब मेरे ही स्क्वाड को।
ओ
<laughs> तो मेरा मेरिट कम गया भाई, इसीलिए मुझे सोलो खेलना पड़ रहा था। और इधर पे जाते जाते मुझे एक बॉट भैया मिल जाते हैं। अब भैया बोल रहे हैं मेरा किल आप ले जाओ, मैं क्यों ना लूँ। और इस घर में घुसने के साथ साथ ही मुझे पता चलता है सामने वाले घर पे एक बंदा है।
जिसे मैं <laughs> मार नहीं पाता। और इस बंदे के साथ फाइट ना भाई बहुत ही लंबा चलता है। मतलब कभी छुपन छुपाई हो रहे थे भैया, मैं इधर से पीक दे रहा हूँ, वो उधर से, तो कैसे मार पाएँगे भाई को। तो भाई कुछ ही देर बाद अपने घर का पोजीशन चेंज करते हैं, मेरा मतलब कि सामने वाले घर के साइड, और दरवाजे के पीछे टीपीपी लेते हुए मैं भाई को पकड़ लेता हूँ। तो इधर पे भाई हमारे थोड़ा बहुत लेट हो जाते हैं और भग जाते हैं, इसलिए मैं सीधा रस करता हूँ। और फाइट के समय बॉट भैया का आना तैयार है पूरा एकदम। और यहाँ पे हम भाई को मार देते हैं। और यहाँ पे हमारा नज़र एक और बॉट पे पड़ता है, लेकिन उसका किल हमें नहीं मिलता। <laughs> ओपन में कौन लूटने आता है भाई बॉट को। और ये भैया को मारने के थोड़े देर पहले ना मेरे को सामने वाले थ्री स्टोरी से एक फुटप्रिंट मिल रहा था, तो वही चेक करने अब हम जाते हैं। तो इनको मारने के बाद हमारा POCHINKI ऑलमोस्ट क्लियर हो चुका है। अब हम गाड़ी ढूँढने जाते हैं, क्योंकि भाई कुछ ही देर बाद ड्रॉप आ जाएगा, तो हमें भी ड्रॉप लूटना है। और वैसे इधर पे जोन बनता नहीं, तो सामने एक प्लेन भी आ रहा था, मैं उसके पीछे ही चलता हूँ, लेकिन तभी फ्लेयर फ्लूअर चल जाता है भाई। मतलब सरकारी हो या बेसरकारी, ड्रॉप तो हमें लूटना है। तो मैं सीधा इधर पे गाड़ी घुसा देता हूँ। और ये बंदा भाई ठीक मेरे सामने वाले घर के ऊपर टीपीपी ले रहा है। ओ बंदे ने नेट खींचा, क्या ये बंदा <laughs> नेट मार, ओ भाई अपने घर पे ही नेट, ओ भाई मारो मुझे। बंदे ने नेट का पिन खींचा और अपने घर पे ही नेट कर दिया। अरे भाई साहब, ये बंदा अपने घर के ऊपर नेट करके पीछे की तरफ भग गया। क्या ये दोबारा पिक लेगा? ओहो भाई बंदा <laughs> नीचे आ गया। और मैं एक मौली निकल के डाल ही रहा होता हूँ और तभी <laughs> बंदा ओपन से कूद जाता है। <laughs> क्या हो रहा है भाई? ओह भाई, और बंदे को ये लगता है कि वो उतना लेट होने के बाद मैं नीचे नहीं कूदूँगा, वो आराम से अपना हीलिंग कंप्लीट कर लेगा। और भाई का ड्रॉप भी आ चुका है, तो जाके देखते हैं ड्रॉप में क्या है। और ड्रॉप में भाई कतई जहर दो घन निकलता है। तो गन गुन समेट के गाड़ी लेके हम चलते हैं सीधा नोवो की ब्रिज की तरफ, क्योंकि नोवो से बंदा आने का चांस होता है, क्योंकि जोन उधर से कट मार रहा था। अब जोन कैसे कट मारता है? <laughs> ये तो भाई मैंने ऐसे ही बोल दिया। और नोवो के ब्रिज के ठीक सामने पहुँचने के बाद मैं देखता हूँ इधर उधर से धुआँ निकल रहा है, इधर उधर बंदों का क्रेट गिरा हुआ है। ये थोड़ा ज्यादा हो गया, मतलब भसड़ हुआ है भाई उधर पे।
तो इधर पे आते ही इस बाइक के खड़े होने का पोजीशन देख के मुझे लगता है कि इधर बंदा खड़ा है और उसके बाद ही मेरे पे फायरिंग भी आता है। ओ वो भाई साहब, ओ भाई क्या ही मारा भाई। इस शॉट के लिए अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जाके सब्सक्राइब कर लो यार। ओ भाई क्या ही शॉट मारा भाई। और make sure hit the like button. मतलब भाई ये बंदा बाइक में देख के बाइक स्टार्ट करके थोड़ा ही, मतलब क्या बोलूं, थोड़ा ही पिकअप दिया था बाइक को और भाई उतर गए बाइक से। और इधर पे हम नोवो की ब्रिज की तरफ थोड़ा बहुत कैंप करने लग जाते हैं, क्या पता और बंदा आ जाए। लेकिन तभी मेरे पीछे एक ड्रॉप गिरा हुआ दिखता है, जिसे देख के मेरे क्या बोलते हैं भाई, लाल टपक रहा था वो, इसलिए मैं उधर चला आता हूँ सीधा, क्या पता बंदा मिल जाए। तो हम चलते हैं सीधा ड्रॉप की तरफ और ड्रॉप के पास पहुंचने के साथ साथ ही इधर से फायरिंग फायरिंग भी आ जाता है भाई, मतलब इधर पे फाइट चल रहा है। और ये बंदा भाई बहुत ही लीट होता है, मुझे उसका हेड तो दिखता नहीं, इसलिए मैं बॉडी पे मारता हूँ, लेकिन इसे भी कोई मार रहा था। ये देखो वो बंदा यहाँ पे है। ओ भाई मेरे पैंट के अंदर आज डायनामो का नाड़ा आ गया। क्या ही हेड मारा इधर भी भाई। और इसे मारने के बाद हम इधर उधर भटकने लग जाते हैं, क्योंकि भाई अलाइव फाइव मतलब चार बंदे बाकी हैं और इधर पे रेड जोन भी आ जाता है मेरे सर के ऊपर। तो मैं इस घर पे थोड़ा बहुत वेट कर लेता हूँ रेड जोन खत्म होने का। खत्म होने का, खत्म होने का क्या है भाई, खत्म होने का वेट करता हूँ। माफ करना गाइस, हिंदी मेरी वीक है और गुस्से में मैं थोड़ा इधर उधर निकल जाता हूँ।
मेरा माफ़ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ।
और इधर पे मैं अपने गाड़ी पे गैस भर के चलता हूँ, क्योंकि जोन हमारे पे होता नहीं, तो हम बंदा ढूंढने की कोशिश करते हैं। मतलब जोन के बीचों बीच जो घर है उनके साइड से मैं गाड़ियाँ घुमाता हूँ, यानी कि उन घर में रोकता भी हूँ और बहुत देर तक टिपी भी, भी लेता हूँ, लेकिन मुझे एक भी बंदा नज़र नहीं आता। और कहीं पे भी बंदा ना मिलने के कारण हम दोबारा गाड़ी लेके निकल पड़ते हैं बंदा ढूंढने, लेकिन हमें एक भी बंदा नहीं मिलता, इसलिए हम इस टावर के ऊपर आ जाते हैं। और इधर से व्यू बहुत अच्छा होता है भाई, आप बंदों का पोजीशन देख सकते हो, लेकिन हमें एक भी बंदा नहीं दिखता। मतलब भाई एल आई फाइव से एल आई टू हो चुका है, आखिरी बंदा कहाँ है हमें नहीं दिखता। लेकिन भाई कुछ ही देर बाद जोन हमारे साथ धोखेबाजी कर देता है, इसलिए टावर छोड़ के जाना पड़ता है। और भाई तभी हमें आखिरी बंदा दिख जाता है।
और मैच चिकन चिकन निकल जाता है यार। अगर आपको ये है वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो पे लाइक कर दो, वीडियो पे कमेंट कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। बाप रे बाप, कितना बकता हूँ भाई। और आप लोग अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार, लाल कलर के बटन को पूरा दबा के रख दो। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Tata, bye bye, see you.
सजनवा जो गनवा निकाल बैठे करजवा में गोली उतार बैठे। सजनवा जो गनवा निकाल बैठे करजवा में गोली उतार बैठे।